आदर और आभार, अभिनंदन, नमस्कार। मैं कुंदन कुमार सिंह Mahamana एजुकेशन हब के इस वीडियो में आप सभी का स्वागत करता हूं। तो दोस्तों, इस वीडियो के माध्यम से मैं आप सभी के समक्ष cds यानी कि कंबाइंड डिफेंस सर्विस 1 2019 जो कि 3 फरवरी 2019 को एग्जाम संपन्न हुआ, उसका analysis and expected cut off के बारे में मैं बताने वाला हूं। इससे पहले कि मैं वीडियो शुरू करूं, कुछ ये सब पिक्चर्स देख लीजिए आप, जिससे आपका जुनून, आपको मोटिवेशन मिले और बिल्कुल एकेडमी में जाने के लिए आप तत्पर हों। Indian Army, Indian Navy and Indian Air Force. तो सबसे पहले हम अभी तक जो यूपीएससी के द्वारा 2017 का मेरिट लिस्ट प्रोवाइड किया गया है उसकी तरफ हम नज़र डालते हैं। एक बार उसको देख के भी आपको अंदाज़ा लगेगा कि किस तरह के कट ऑफ्स होते हैं। तो ये देखिए, ये है CDS 2 exam 2017 का फाइनल मेरिट लिस्ट जो कि यूपीएससी साइट से लिया गया है। तो यहाँ पे मार्क्स देख सकते हैं आप, Indian Military Academy, Indian Naval Academy, Air Force Academy, OTA, Officer Training Training Academy for men as well as for women. आपको ये जानना चाहिए कि तीनों सब्जेक्ट्स के जो एग्जामिनेशन होते हैं, आईएमए, आईएनए और एयरफोर्स एकेडमी के लिए, जो कि 100-100 मार्क्स का पेपर होता है, लेकिन उसमें से आपके मिनिमम क्वालिफाइंग मार्क्स जो होते हैं 20% होते हैं। बेसिकली इंग्लिश और मैथमेटिक्स पार्ट तो लगभग लोग कर ले जाते हैं, लेकिन जो जीके का पार्ट होता है, जीके का पोर्शन होता है, वो मैक्सिमम लोग क्वालिफाई नहीं कर पाते हैं और कोई रह जाता है तो वो जीके की वजह से ही रह जाता है, उनका सिलेक्शन नहीं हो पाता है। तो ये फाइनल मेरिट लिस्ट आने के बाद में ये लिस्ट दिखाई गई है कि minimum aggregate marks of last qualified candidate was for IMA Indian Military Academy was 120, it means कि 40% हुआ, 300 का टोटल मार्क्स 300 का होता है इनका। इंडियन नेवल एकेडमी का 111 मार्क्स था, 37%, और एयरफोर्स एकेडमी का हमेशा ही कई सालों से 135 रहता है, इससे नीचे गया नहीं, तो इनफैक्ट आपका 45% है ये। ओटीए मैन के लिए 86 मार्क्स थे लास्ट टाइम, 43% marks total, and OTA women के लिए भी 86 मार्क्स थे। ओवरऑल देखिए, मतलब कि सर्विस सिलेक्शन बोर्ड के भी मार्क्स ऐड किए गए हैं, तब ये 244, 237, 260, 167 एंड 171 ये बनते हैं। तो इसी बेसिस पे और बाकी हम क्वेश्चन पेपर को देखते हुए एनालाइज करके आपको कट ऑफ बताते हैं। आप अगर उस कट ऑफ लिस्ट में आ जाते हैं तो मेरी बात मानिए, आप बिल्कुल, मैं समझता हूं कि अभी से आपको सर्विस सिलेक्शन बोर्ड की प्रिपरेशन शुरू कर देनी चाहिए, क्योंकि वक्त बहुत कम है। आप जितना भी ज़्यादा अच्छे तरीके से प्रिपरेशन कर पाते हैं सर्विस सिलेक्शन बोर्ड के लिए, उतने ही ज़्यादा चांसेस बन पाते हैं आपके सिलेक्शन के और Indian Army, Indian Air Force, Indian Navy में ऑफिसर बनने के। तो हम चलते हैं अब कट ऑफ की ओर, जो आप आज 3 फरवरी 2019 को एग्ज़ाम संपन्न हुआ है और उसके आ, क्वेश्चन पेपर के हिसाब से मैं आपको मार्क्स बताने वाला हूँ एक्सपेक्टेड। तो हालांकि जो पहला पेपर जीके का जीके का जो पेपर था, जीके का पेपर ठीक ठाक था। इनफैक्ट मैं बताऊं तो पिछले साल या पिछले एग्ज़ाम्स के आसपास में पेपर बिल्कुल वैसा ही था, स्टैंडर्ड था और उसका पेपर का स्टैंडर्ड कोई भी नीचे नहीं किया गया था। इंग्लिश की अगर मैं बात करूं तो इंग्लिश में सिनोनिम्स एंटोनिम्स के ठीक ठाक क्वेश्चंस थे। इस बार इडियम्स एंड फ्रेजेस भी दिए गए थे, तो थोड़ा बहुत कम जाने की आशंका है पिछले बार की अपेक्षा। बाकी चीज़ें वैसी ही रहेंगी बिल्कुल हंड्रेड परसेंट, उनमें कोई कम होने की आशंका नहीं है। मैथमेटिक्स एज यूजुअल जैसा हमेशा होता है उसी तरह का होता है, लेकिन बात यह होती है कि मैथमेटिक्स का पेपर सबसे लास्ट में होता है, इसलिए स्टूडेंट्स को दो पेपर दे दे के थोड़ा सा उनका माइंड स्लो हो जाता है और इस हिसाब से बहुत ज़्यादा क्वेश्चन अटेम्प्ट नहीं कर पाते हैं। लेकिन सारी चीज़ों को ध्यान में देखते हुए और रखते हुए फिर भी मैंने जो ये बनाने की कोशिश की है और Expected cut off बिल्कुल यही होगा, इन्हीं के बीच में आएंगे। आपके अगर मार्क्स आ रहे होंगे तो मैं समझता हूँ कि अगर आप बीस परसेंट से ज़्यादा मार्क्स लेके आ रहे होंगे इनफैक्ट सोशल साइंस वाले सब्जेक्ट में, मतलब कि general knowledge and current affairs में, इस बार बायोलॉजी के भी क्वेश्चंस काफ़ी सारे थे, तो उस हिसाब से आपके अगर जनरल साइंस स्ट्रांग होंगे तो आप निश्चय ही निश्चय ही क्वालिफाई कर पाएंगे। बाकी तो इंग्लिश और इंग्लिश में सबके ही ठीक ठाक होते हैं, अगर जिसने भी अच्छी स्कूलिंग की हुई है, अच्छे कॉलेज में पढ़ाई की हुआ किया हुआ है, तो इंग्लिश लगभग लगभग लोग सही कर ले जाते हैं। तो इंडियन मिलिट्री एकेडमी का जो कट ऑफ है, Expected cut off है, वो लगभग एक सौ दस से एक सौ पंद्रह के बीच में आएगा, ठीक है ना। लेकिन बीस परसेंट से क्वाली ऊपर होना चाहिए आपका marks general and current affairs में। इंडियन नेवल एकेडमी में एक सौ छह से एक सौ नौ के बीच में आपका Expected cut off जाता है। एयरफोर्स एकेडमी का एक सौ पैंतीस से कम नहीं जाने वाला, मैं आपको ये बता रहा हूँ, क्योंकि सीटें बहुत कम होती है और बहुत चुनिंदा लोग इसमें सेलेक्ट होते हैं। हाँ, दूसरे ऑप्शन अगर आपने डाले होंगे एयरफोर्स एकेडमी का पहला ऑप्शन होगा, बाकी दूसरा I M A होगा, ओ टी ए होगा, तो आप निश्चित निश्चित ही सेलेक्ट होंगे। O T A for men it would be seventy five to eighty और O T A for women would also be seventy five to eighty. तो इसके बीच में जिनके भी मार्क्स आ रहे हैं और वो समझते हैं कि मैंने बीस परसेंट से ज़्यादा मार्क्स के लिए क्वेश्चन कर, कर दिए हैं आपने जो इसमें है general knowledge and current affairs का पेपर, तो निश्चित रूप से ही उनका सिलेक्शन होगा इस बार जो कंबाइंड डिफेंस सर्विस फर्स्ट 2019 का पेपर हुआ है, जो तीन फरवरी को सक्सेसफुली। तो ये आपका Expected cut off होगा। इस वीडियो को देखने के बाद मैक्सिमम लोगों तक शेयर जरूर कीजिए ताकि आ, अपने सर्विस सिलेक्शन बोर्ड की प्रिपरेशन लोग अभी से शुरू कर दें। बहुत ही ज़्यादा अहम भूमिका उसी की होती है, क्योंकि सब कुछ हो जाता है, सारे सिलेक्शन हो जाते हैं, लेकिन मैक्सिमम लोग आपको पता होगा कि सर्विस सिलेक्शन बोर्ड में ही रिजेक्ट होते हैं वहाँ से। Although it is a selection procedure, but still there are lot of candidates who goes back after facing service selection board. So please start preparation, start your preparation for service selection board in a better way so that you could qualify this great Academies of Indian Air Force, Indian Army, Indian Navy and Officer Training Academy for both men and women, Chennai. Thank you for watching the video. और इस तरह के बहुत सारे वीडियोस हम लेकर आते रहेंगे। अगर वीडियो को पसंद किया तो लाइक कीजिए, मैक्सिमम लोग तक शेयर जरूर कीजिएगा। और सबसे ज़रूरी बात कि अगर इस चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया करके सब्सक्राइब कर लें। Thanks for watching and all the best for bright future. God bless you all.